जय हिंद दोस्तों। तो देखो बात ऐसा है कि जब भी तुम्हारे UntoldMak भैया आते हैं तब तब तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर लेके आते हैं जिससे तुम्हें मोटिवेशन मिले। और आज भी मेरे पास आप सभी CUET एस्पिरेंट के लिए एक इतनी अच्छी खबर है जिससे आपका प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगा। बस आप इस वीडियो को एंड तक देखिए एंड अगर आप अपने भैया के चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि भैया जब तक तुम्हारा एडमिशन भारत के टॉप कॉलेज या यूनिवर्सिटी में नहीं हो जाता तब तक तुम्हारे भैया तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेंगे, इसका मैं तुम्हें वादा करता हूं। तो तुम चैनल पर बने रहो। अब सुनो, देखो एक बहुत बड़ी अपडेट आई है, लेकिन उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि इस साल का CUET एग्जाम आपके लिए इजी होगा, लेकिन इजी के साथ साथ थोड़ा कंपटीशन भी बढ़ेगा। और उस कंपटीशन को टैकल करने के लिए आपको क्या करना है और क्या अपडेट है, अब सुनो। देखो ये अभी रिसेंटली एक नोटिफिकेशन आया, अभी जस्ट रिसेंटली थोड़े थोड़े टाइम पहले जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, कि आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जो आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मतलब फरवरी तक खत्म हो जाना था, वो बेसिकली अब आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, मतलब अगले पांच दिन के लिए आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म बढ़ा दिया गया है, जो कि आपके लिए एक अच्छी खबर है उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तक CUET का फॉर्म नहीं भरा है। और अभी तक अगर मैं CUET का टोटल रजिस्ट्रेशन का बात करूं तो CUET में भैया बहुत सारे बच्चे इस साल, लगभग 20 लाख से भी ज्यादा बच्चे ऐसे आपको देखने को मिलेंगे जो CUET एग्जाम को जीतने के लिए उतरेंगे। मतलब आपका जो कंपटीशन है वो 20 लाख बच्चों से है, सोच के देखो इतना सारे बच्चे इस साल CUET का फॉर्म भरेंगे और CUET का भैया टाइम टू टाइम CUET का डेट बढ़ा दिया जा रहा है। तो यहां पर एक बात है जो आपको ध्यान देना है कि जब इतना ज्यादा डेट को एक्सटेंड किया जा रहा है, मतलब ये जो आंकड़ा है ये और बढ़ सकता है, ये और ज्यादा हो सकता है। एंड इस बार पिछले साल से पांच लाख ज्यादा बच्चे इस एग्जाम को देने के लिए उतर सकते हैं। लेकिन अब बोलोगे सर आपने तो डरा दिया, तो इसमें अच्छी खबर क्या है? अच्छी खबर यह है कि जो एनटीए के, जो एनटीए बोल लो या फिर जो यूजीसी के चेयरमैन बोल लो, एनटीए का ऑफिशियल बोल लो, उनका साफ-साफ यह कहना है कि इस साल का आपका CUET एग्जाम पिछले साल से इजी होगा। क्या होगा? इजी होगा, ताकि आपको कोचिंग वालों पे डिपेंड ना रहना पड़े। ये मोटिव से इस साल CUET के एग्जाम को इजी कराया जाएगा। लेकिन यहां पर एक समस्या आती है कि अगर एग्जाम इजी होगा, अगर आप इस एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाओगे और अगर इतने सारे बच्चे इस एग्जाम को देंगे, इसका मतलब है कि कंपटीशन बढ़ेगा, कट ऑफ भी बढ़ेगा। अगर एग्जाम इजी आएगा, अगर ज्यादा बच्चे ज्यादा अच्छा स्कोर करेंगे एंड इतने सारे बच्चे होंगे तो यूनिवर्सिटी के पास तो सीट्स लिमिटेड है। अगर आपको टॉप यूनिवर्सिटी डीयू में जाना है, डीयू में ही जाना है, मैं सोच के लिया हूं, अगर आपको डीयू में जाना है तो उसमें सीट्स तो लिमिटेड है, तो उस केस में आपको करना पड़ेगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रैक्टिस। और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रैक्टिस के लिए आपको चाहिए होगा तीन चीज, मोटा मोटा तीन चीज। पहला जो चीज चाहिए होगा वो होगा आपको मॉक टेस्ट, ठीक है। मॉक टेस्ट आपको भर भर के चाहिए होगा CUET 2024 एग्जाम के लिए। जितना ज्यादा आप मॉक टेस्ट लगाओगे, जो लेटेस्ट पैटर्न पे होगा वो मॉक टेस्ट आपको बहुत चाहिए होगा, बहुत सारा। इसके बाद जो आपको दूसरा चीज चाहिए होगा वो भैया ओ OMR sheet. OMR sheet आपको चाहिए होगा, बिना ओएमआर शीट का आप इस साल प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये CUET का ऑफिशियल अपडेट आया है कि इस साल बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हो सकते हैं जिनको कंप्यूटर बेस्ड ना कराकर ओएमआर शीट पे करा दिया जाए, जिनमें रजिस्ट्रेशन बहुत आएगी। तो उस केस में आपको ओएमआर शीट चाहिए होगा। एंड आपको चाहिए होगा भैया, क्या चाहिए होगा? आपको चाहिए होगा बहुत सारा टिप्स, बहुत सारा टॉपर्स का कहानी, ठीक है, बहुत सारे आपको चाहिए होंगे माइंड मैप्स, ठीक है, आपको चाहिए होंगे बहुत सारे सॉल्यूशंस, बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस, केस स्टडीज, ये सारी चीजें आपको चाहिए। और जब मैंने आपको बोला है कि आपको कोचिंग पे डिपेंड नहीं रहना है, तो उसके लिए इन सभी चीजों का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करता है भैया ओसवाल बुक्स। अब तुम बोलोगे सर आपने तो प्रमोट कर दिया। मैं प्रमोट, देखो भैया मेरे पास ना हजार ब्रांड आते हैं किताब के, मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता हूं। मैं अगर किसी बुक को रिकमेंड कर रहा हूं, मैं स्पेशली, तो मैं उसी बुक को रिकमेंड करूंगा जो बुक मुझे बढ़िया लगता है, इसीलिए मैं ओसवाल बुक्स के साथ हूं, ठीक है। मैं स्टार्टिंग से इस चैनल पर देख लो तुम, 2024 के सेशन के लिए मैंने कोई और बुक रिकमेंड नहीं करा है, किसी भी अदर ब्रांड का नहीं सिवाय ओसवाल बुक्स के। यहां पर तुम देखोगे कि भैया ये ओसवाल बुक्स का कंबाइंड मॉक टेस्ट पेपर है, ये है कंबाइंड मॉक टेस्ट पेपर, वो भी 20 कंबाइंड मॉक टेस्ट पेपर, ठीक है। और ये पूरा का पूरा ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम के लिए है। इसमें भैया English, history, geography, political science, general test सब कुछ कवर हो जाएगा। अब यहां पर जो मान लो कॉमर्स वाले बच्चे होंगे, फिर इसके लिए accountancy, business study, English, economics, general test, mathematics सारा इसमें कवर हो जाएगा। और इसी तरीके से साइंस वालों का भी है, पीसीएम वालों का भी है, पीसीबी वालों का भी है। तो ओसवाल बुक्स ने आपका सारा सोल्यूशन दे दिया है। अब आप बोलोगे सर यहां पर हमें ओएमआर शीट वगैरह कैसे मिलेगा, तो इस बुक का जो मेन हाईलाइट है वो मैं भी आपको दिखा देता हूं कि क्या-क्या चीज आपको स्पेशली ओसवाल बुक्स में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले जब आप बुक्स को पढ़ोगे एक एक चीज, तो आपको सबसे पहला यूएसपी देखने को मिलेगा 20 mock test paper for real time practice, 20 combined mock test paper इसमें मिलेगा। इस अकेले बुक को बनाने से आपका प्रॉपर मॉक टेस्ट का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वैसे इसकी लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है, आप कमेंट से जाके इस बुक को ले सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी पिन है, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा 1000 plus question for comprehensive coverage. जैसा कि मैंने बताया आपको चाहिए होगा कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज, पूरी तरीके से 1000 से भी ज्यादा क्वेश्चंस यहां पे अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद आपको तीसरा जो यहां पर देखने को मिलेगा यूएसपी, वो है answer key with explanation for concept clarity. Answer key भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। एंड लास्ट जो सबसे बड़ा यूएसपी है ओएमआर शीट। ध्यान दो, ओएमआर शीट, इसके अंदर आपको ओएमआर शीट का प्रैक्टिस भी देखने को मिल जाएगा। मतलब ईच एंड एवरीथिंग आपको इस बुक के अंदर मिल जाएंगी। सारी चीजें मैंने खुद पढ़ के देखा है। मेरे पास इतने सारे बुक्स आए हैं, लिटरली मैं दिल से बता रहा हूं, मैंने किसी को रिकमेंड नहीं करा।
जिस बुक का लैंग्वेज मुझे बढ़िया लगता है, जिस बुक की मार्केट में ब्रांड वैल्यू अच्छी होती है, जो ट्रस्टेड होता है, जिसको मैंने एक टाइम पे कभी बनाया हो, एक टाइम पे, उस बुक को मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं। तो it's up to you. Oswal books का जो लिंक है इस वीडियो के कमेंट में पिन है। आपका ऑल इन वन यहां पे 20 कंबाइंड मॉक टेस्ट पेपर है, उससे ज्यादा वैल्यू ये बुक आपको प्रोवाइड करता है। तो इसका प्रॉपर डिटेल इस वीडियो कमेंट में पिन है, आप जाइए इसको जाके पढ़िए, थोड़ा सा देखिए, चाहे तो आप कहीं से भी ले सकते हो, मार्केट से लो, ऑनलाइन लो, कहीं से भी लो, कमेंट लिंक में पिन है, आप जाकर अभी इसकी तैयारी शुरू कर सकते हो। एक बुक से आपका पूरा स्ट्रीम कंप्लीट हो जाएगा, आर्ट साइंस कॉमर्स वाले अपना देख लेना। क्लियर? तो ये बातें आपको ध्यान में रखना है। आपके पास इस बार डेट एक्सटेंड कर दिया गया है, मतलब रजिस्ट्रेशन एक्सटेंड होगा, तो आपको कंपटीशन ज्यादा फेस करना पड़ेगा और इतने कंपटीशन में नंबर लाने के लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जितना प्रैक्टिस, जितना मॉक टेस्ट आप लगाओगे, उतना ज्यादा आपका एग्जाम निकालने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ये ध्यान में रखना। बात खत्म। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much for watching this video. अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है थोड़ी सी भी, तो नीचे कमेंट कीजिए इतना बढ़िया सा जिससे मजा आ जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, tata, bye bye, जय हिंद।